नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मैं दिलीप आप सभी का ACHIEVERS online coaching में स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आप लोगों के लिए आज बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। आप लोगों ने बहुत दिनों तक इंतज़ार किया वैकेंसी का, ठीक है। अब आप लोगों के इंतज़ार की घड़ी खत्म हो चुका है, ठीक है। आज हम लोग इस वीडियो में बहुत सारे बातों को जानेंगे दोस्तों। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख चुका होगा, झारखंड उत्पाद सिपाही। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग Jharkhand excise constable का ये नोटिफिकेशन है उसको विस्तार से समझेंगे और उससे जुड़ी सिलेबस को भी देखेंगे और बहुत सारे बातें हैं उसको इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों ये नोटिफिकेशन है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या कुछ दिया गया है दोस्तों। देखिए ये विज्ञापन संख्या है छः दो हज़ार तेईस, ठीक है। झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2023, ठीक है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, इसमें कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के पत्र संख्या देखिए अठारह संतानवे दिनांक तीन चार दो हज़ार तेईस द्वारा अग्रसारित, ठीक है, तीन चार दो हज़ार तेईस द्वारा अग्रसारित अग्रसारित किया गया था। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के पत्रांक सात सौ बहत्तर दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार तेईस द्वारा संसूचित उत्पाद सिपाही की रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति के लिए भारत के नागरिकों से विहित प्रपत्र में झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, इसका आयु सीमा क्या है, ठीक है, इसके क्या मापदंड है, ये सभी को इसमें देखते हैं, ठीक है। अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों आपको लिए परीक्षा शुल्क एक सौ रुपया रखा गया है, ठीक है। झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए पचास रुपया शुल्क है और सामान्य कैटेगरी के लिए एक सौ रुपया शुल्क निर्धारित है दोस्तों। चलिए ये परीक्षा शुल्क की बातें हैं, ठीक है। जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसी को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। वैसे मैं इसका पीडीएफ टेलीग्राम में डाल दूंगा, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन किए हैं या तो नहीं किए हैं तो कर लीजिए, उसमें बहुत सारी जानकारी दी जाती है, ठीक है। चलिए यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं उसको देखते हैं। झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में सम्मिलित वैसे आवेदक जो इस विज्ञापन की शर्तों तथा शैक्षणिक योग्यता निर्धारित आयु सीमा तथा अन्य अर्हताओं के अंतर्गत आवेदन देने के पात्र होंगे, ठीक है, वैसे आवेदकों को पुनः आवेदन देना होगा। इसके लिए उन्हें पुनः परीक्षा शुल्क नहीं देना होगा जो पहले 2022 में आवेदन कर चुके थे और अभी इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है, वो पुनः आवेदन उसे करना होगा, लेकिन परीक्षा शुल्क नहीं देना है, ठीक है। आवेदन करना है, परीक्षा शुल्क नहीं देना है, परंतु उन्हें नए आवेदन पत्र में पूर्व समर्पित आवेदन का निबंधन संख्या यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि तथा स्वयं एवं पिता का नाम दर्ज करना आवश्यक होगा, ठीक है। ये महत्वपूर्ण बातें हैं, ठीक है। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, अपना नाम और पिता का नाम दर्ज करवाना होगा उसमें, ठीक है। नए आवेदन पत्र में पूर्व समर्पित आवेदन का निबंधन संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, स्वयं तथा पिता का नाम दर्ज नहीं करने पर परीक्षा शुल्क में छूट अनुमान्य नहीं होगा, ठीक है, छूट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें कितने पद हैं उसको भी देख लेते हैं। अनारक्षित यानी कि जनरल के लिए दो सौ सैंतीस, ठीक है, दो सौ सैंतीस पद है। उसमें देखिए महिला लोग को बारह दिया गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए एक सौ अड़तालीस, उसमें से तीन पद आदिम जनजाति को दिया जाएगा और सात महिला लोग के लिए है, ठीक है। एक सौ अड़तालीस में सात घटा लीजिए और उसी में से तीन ये माइनस कर लीजिए। फिर अनुसूचित जानी फिर अनुसूचित जाति यानी कि एससी के लिए संतावन सीट दिया गया है और महिला लोग के लिए तीन, ठीक। उसी प्रकार देखिए पिछड़ा वर्ग बीसी वन के लिए पचास और महिला लोग के तीन और बीसी टू के लिए बत्तीस और महिलाओं के लिए दो सीट, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस के लिए देख लीजिए फिफ्टी नाइन यानी कि उनसठ सीट दिया गया है, महिलाओं के लिए तीन सीट दिया गया है, ठीक है। तो दोस्तों टोटल पाँच सौ तिरासी सीट इसमें दिया गया है। अनुसूचित जनजाति के लिए विज्ञप्ति रिक्ति में दो प्रतिशत रिक्तियां आदिम जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए क्षैतिज आरक्षण के रूप में अनुमान्य होगी, ठीक है। आदिम जनजाति के योग्य उम्मीदवारों को उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में उक्त रिक्ति अनुसूचित जनजाति के द्वारा भरी जाएगी। यदि आदिम जनजाति के अभ्यर्थी नहीं मिलते, योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं, तो उस स्थिति में अनुसूचित जनजाति से रिक्त सीटों को भरी जाएगी, ठीक है, ये इसमें कहा जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए दोस्तों इसमें मैट्रिक लेवल, ठीक है, इस ये वैकेंसी है मैट्रिक स्तर की है, ठीक है। भारत के अंदर मान्यता प्राप्त, ठीक है, भारत से किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था, शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक पास होना चाहिए, ठीक है। उत्पाद सिपाही उत्पाद मद्य निषेध विभाग के तहत झारखंड उत्पाद सिपाही सेवा संवर्ग, ठीक है, ये अराजपत्रित पोस्ट है, ठीक है, समूह ग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। चलिए शारीरिक माप क्या होनी चाहिए।
अनारक्षित तथा देखिए आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए न्यूनतम जो ऊंचाई है, ठीक है, हाइट 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। कितना? 160 सेंटीमीटर। और सीना की बात करें तो 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। और देखिए न्यूनतम 79 सीना की माप होनी चाहिए, 79 सेंटीमीटर, ठीक है। और बी सी टू और बी सी वन के लिए 160 और सीना की माप 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। महिला लोग के लिए टोटल सभी महिलाओं के लिए कितना होना चाहिए देख लीजिए, 148 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और सीना की माप नहीं लिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब चलिए आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। इसका आयु की गणना देख लीजिए। उत्पाद सिपाही उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग न्यूनतम उम्र सीमा की गणना हेतु संदर्भ तिथि देख लीजिए, 1/8/2023 न्यूनतम उम्र सीमा की गणना है। अधिकतम देखिए 1/8/2018, ठीक है, 1/8/2018 की गणना किया जा रहा है। आपका अधिकतम उम्र सीमा 2018 तक ही गिना जाएगा, ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेना है। चलिए चलिए आगे देखते हैं। न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। जनरल और आर्थिक रूप से कमजोर के लिए 25 वर्ष होनी चाहिए अधिकतम, ठीक है। चलिए और देखिए यहाँ पर अत्यंत पिछड़ा वर्ग बी सी वन और बी सी टू के लिए 27 वर्ष होनी चाहिए अधिकतम उम्र, ठीक। उसके बाद देखिए महिला अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर अत्यंत पिछड़ा वर्ग B C one B C two के लिए 28 वर्ष होनी चाहिए। महिलाओं के लिए अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति पुरुष एवं महिला के लिए 30 वर्ष होनी चाहिए अधिकतम उम्र सीमा की बात कही गई है, ठीक। चलिए इतने बातें आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थियों हेतु तो स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र क्या होना चाहिए, इस टॉपिक में बहुत सारे डाउट रहता है, उसको भी इसमें क्लियर कर देता हूँ, देख लीजिए। आरक्षण का दावा करने वाले सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग के पत्रांक 4650, ठीक है, पत्रांक 4650 दिनांक 2/6/2016 द्वारा निर्धारित प्रपत्र में अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर के से दिनांक 2/6/2016 तथा इसके पश्चात इसके बाद निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य होगा, जिसका मानक प्रपत्र प्रशिष्ट परिशिष्ट 8 पर आधारित है, ठीक है, परिशिष्ट 8 में दिया गया है। उसके बाद का निवासी प्रमाण पत्र मान्य होगा, लेकिन ये परिशिष्ट दिया गया है 8 में, उसमें देखना होगा क्या कुछ दिया गया है, ठीक है।
अथवा देख लीजिए, कार्मिक प्रशासनिक सुधार राजभाषा विभाग के पत्रांक सत्तावन बावन दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस द्वारा निर्धारित प्रपत्र में दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस को अथवा इस, इसके पश्चात अंचल अधिकारी के स्तर से निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य होगा। ठीक है, देख लीजिए कौन सा डेट, उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के पश्चात अंचल अधिकारी का भी आपके पास स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र होगा तो वो मान्य होगा, जिसका मानक प्रपत्र परिशिष्ट नाइन्थ पर धारित है। ठीक है, परिशिष्ट नौ में धारित है, दिया गया है मतलब। ठीक है, वही बातें हैं, देख लीजिए यहाँ पर उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के पूर्व अंचल अधिकारी के स्तर से निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। इस डेट से पहले अगर आपका अंचल अधिकारी के द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र है, स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र, तो वो मान्य नहीं होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बहुत ही आवश्यक बातें हैं, उसी को केवल इसमें बता रहा हूँ। अब जाति प्रमाण पत्र की थोड़ा सा देख लेते हैं। ठीक है, जाति प्रमाण पत्र झारखंड राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति संदर्भ में जिला अनुमंडल उपायुक्त अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर से निर्गत प्रमाण पत्र मान्य होगा, जिसका परिशिष्ट एक पर धारित है, मतलब परिशिष्ट एक में दिया गया है। ठीक है, चलिए तो इसको पीडीएफ डाल दूंगा, उसमें आप लोग देख लीजिएगा, पूरा डाउट आप लोग को क्लियर हो जाएगा। अब थोड़ा सा हम लोग आगे देखते हैं कब से इसको ऑनलाइन करना है। ठीक है, उसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र के विभिन्न चरणों को पूर्ण करने की तिथियां, रजिस्ट्रेशन करने तथा सूचना दर्ज करने हेतु एक छः दो हज़ार तेईस से दिनांक तीस छः दो हज़ार तेईस की मध्यरात्रि तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, परीक्षा शुल्क भुगतान करने के लिए दो सात दो हज़ार तेईस की मध्यरात्रि तक, मतलब दो सात दो हज़ार तेईस की मध्यरात्रि तक आप परीक्षा शुल्क भुगतान कर सकते हैं। ठीक है, और देखिए फोटो और हस्ताक्षर अपलोड कर प्रिंट आउट लेने के लिए देख लीजिए चार सात दो हज़ार तेईस की मध्यरात्रि तक आप ये सब कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब पीडीएफ में डाल दूंगा तो उसमें आप लोग पूरी बातें देख लीजिएगा। ठीक है, जो महत्वपूर्ण बातें उसको देख लीजिए। परीक्षा का पाठ्यक्रम प्रारूप क्या है, शारीरिक दक्षता परीक्षण, मतलब सबसे पहले फिजिकल आप जांच लिया जाएगा, फिजिकल जांच परीक्षा दौड़ होगा। ठीक है, उसके बाद लिखित एग्जाम होगा, फिर चिकित्सीय जांच परीक्षा होगा। ठीक है दोस्तों, शारीरिक दक्षता परीक्षा किस तरह से होगा उसको देखिए। झारखंड राज्य पुलिस नियुक्ति नियमावली, पुलिस सेवा के लिए भर्ती पद्धति। ठीक है, दो हज़ार चौदह में वर्णित प्रावधान के अनुसार अधिसूचित चयन परिषद द्वारा अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जाएगी, जिसमें सफल होना अनिवार्य है। जो फिजिकल परीक्षा ली जाएगी, ठीक है, शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जाएगी, उसमें आप लोगों को पास होना जरूरी है, ठीक है। इसमें कोई अंक नहीं मिलेगा, लेकिन क्वालिफाइंग करना जरूरी है, ठीक है। जो समय निर्धारित रहेगा उस समय में आप लोगों को पास करना जरूरी है, ठीक है। चयन परिषद शारीरिक माप एवं शारीरिक योग्यता में योग्य और अयोग्य अभ्यर्थियों की सूची आयोग को उपलब्ध कराएगी, जिसे भी दिया जाएगा चयन करने के लिए, ठीक है, वो चयन कर आयोग को इसकी सूची उपलब्ध कराएगी। जो योग्य रहेंगे उसका योग, योग्य और अयोग्य दोनों की सूची उपलब्ध कराएगी, ठीक है। चलिए अब लिखित परीक्षा, शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को ओ एम आर, ठीक है, ऑफलाइन परीक्षा होगा, ओ एम आर आधारित लिखित परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। मोटा मोटी जो बातें हैं उसको आप लोग जानिए। उसके चिकित्सीय जांच परीक्षा होगा। देखिए यहाँ पर नोट में बहुत इंपॉर्टेंट बातें दी गई है। चिकित्सीय जांच उपरांत प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग द्वारा करते हुए परीक्षाफल प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है। चिकित्सीय जांच होगा, उसके प्रमाण पत्रों का सत्यापन के पश्चात परीक्षाफल प्रकाशित हो किया जाएगा। इस क्रम में पद रिक्त रह जाने की स्थिति में आयोग पुनः अपेक्षित संख्या में लिखित परीक्षा के मेधाक्रम में नीचे के अभ्यर्थियों की सूची चिकित्सीय जांच परीक्षा के आयोजन में चयन परिषद को उपलब्ध कराएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। लिखित परीक्षा में देखिए पत्र वन में भाषा ज्ञान, हिंदी भाषा ज्ञान से अस्सी और अंग्रेजी भाषा ज्ञान से चालीस, यानी कि टोटल एक सौ बीस प्रश्न का परीक्षा लिया जाएगा, ठीक है। इसमें देख लीजिए, इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा, ठीक है दोस्तों। उसके पेपर टू में देखिए, पेपर टू में जो भाषा निर्धारित किया गया है जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, उसमें आप लोग सौ नंबर का परीक्षा होगा दोस्तों। और इसी देखिए पेपर टू और पेपर पत्र टू में तीस प्रतिशत न्यूनतम अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। जो पत्र टू है क्षेत्रीय भाषा, उसमें न्यूनतम तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है किसी भी परिस्थिति में, ठीक है। उसके बाद देखिए पत्र थ्री में दोस्तों देख लीजिए, इसमें एक सौ बीस प्रश्न का सवाल पूछा जाएगा, चालीस पचास मतलब सामान्य अध्ययन में चालीस, झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान पचास और सामान्य विज्ञान में बीस और सामान्य गणित में दस। दोस्तों बारिश हो रही है तो ठीक है, थोड़ा डिस्टर्ब होगा तो उसको लेके मत चलिएगा, ठीक है। आप पूरा वीडियो को देखिए ताकि किसी तरह का डाउट ना रहे। पत्र थ्री में भी तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना जरूरी है, ये अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद देखिए मेरिट किस तरह से बनेगा, ठीक, यहाँ पर देखिए टिप्पणी दिया गया है। भाषा वन की परीक्षा में न्यूनतम तीस प्रतिशत होगा और न्यूनतम अर्हतांक से तीस प्रतिशत कम लाता है तो उसको अयोग्य घोषित किया जाएगा, असफल माना जाएगा। और पत्र टू में क्षेत्रीय भाषा एवं जनजातीय भाषा की परीक्षा तथा पत्र थ्री सामान्य ज्ञान की परीक्षा में भी न्यूनतम तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा। तथा देख लीजिए दोस्तों, पत्र वन, पत्र टू और पत्र थ्री की परीक्षा में न्यूनतम अर्हतांक तीस प्रतिशत अथवा इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों के पत्र टू और पत्र थ्री में प्राप्त अंकों को जोड़कर मेधा सूची का निर्माण किया जाएगा। मतलब पत्र टू और पत्र थ्री को मिलाकर मेधा सूची का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। प्रत्येक पत्र की परीक्षा की अवधि दो घंटा की होगी, ठीक है। दोस्तों, सिलेबस से संबंधित मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। आप पहले इसमें इतना ही जानिए, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय झारखंड, जोहार साथियों। बरसात हो रही है, ठीक है, इसलिए आज मैं इस वीडियो को इतना ही मैं रोक रहा हूँ। सिलेबस के लिए कल मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद।